ओम शांति। आज 7 अप्रैल 2021 के मधुर महावाक्य है और aaj ki murli में बाबा कहे, बाबा कितना दूर देश से आए हैं नई दुनिया की स्थापना करने के लिए, और तुम बच्चे भी उस नई दुनिया के लायक बन रहे हो। साथ ही साथ बाबा कहे, तुम बच्चों को निश्चय है और इसीलिए जो बच्चे निश्चय बुद्धि होकर के चलते हैं उनका रिस्पॉन्सिबल भी शिव बाबा है। कभी भी बाबा की आज्ञा के प्रति मन में ये संशय नहीं आना चाहिए कि पता नहीं इस आज्ञा पर चलेंगे, श्रीमत पर चलेंगे तो क्या होगा। बाबा कहे, जब निश्चय बुद्धि होकर के चलते हैं तो निश्चय का बल स्वयं में जमा होता है, जिससे अवस्था अचल अडोल हो जाती है। तो सुनते हैं बाबा के मधुर महावाक्य। ओम शांति। मीठे बच्चे, बाप दूर देश से आए हैं तुम बच्चों के लिए नया राज्य स्थापन करने। तुम अभी स्वर्ग के लायक बन रहे हो। प्रश्न है, जिन बच्चों का शिव बाबा में अटूट निश्चय है उनकी निशानी क्या होगी? उत्तर है, वह आंख बंद करके बाबा की श्रीमत पर चलते रहेंगे, जो आज्ञा मिले। कभी ख्याल भी नहीं आएगा कि इसमें कुछ नुकसान न हो जाए, क्योंकि ऐसे निश्चय बुद्धि बच्चों का रिस्पॉन्सिबल बाप है। उन्हें निश्चय का बल मिल जाता है, अवस्था अडोल और अचल हो जाती है। आज की बाबा की मुरली का गीत है, तुम ही हो माता तुम ही पिता। ओम शांति। यह महिमा किसकी सुनी, जिसको सिवाय तुम बच्चों के दुनिया में और कोई जानते नहीं है। यह है ऊंच ते ऊंच बाप की महिमा। बाकी जिसकी भी महिमा करते हैं वह फालतू हो जाती है। ऊंच ते ऊंच एक ही बाप है, लेकिन बाप की पहचान कौन देवे? खुद आकर आत्मा की और अपनी पहचान देते हैं। बाबा खुद आकर के आत्मा की और अपनी पहचान देते हैं। कोई भी मनुष्य को आत्मा की भी पहचान है नहीं।
बल कहते हैं महान आत्मा, जीवात्मा। शरीर जब छूट जाता है तो कहते हैं आत्मा निकल जाती है, शरीर मुर्दा हो जाता है। आत्मा अविनाशी है, वह कभी खत्म नहीं होती। आत्मा जो स्टार मिसल है वह अति सूक्ष्म है, इन आंखों से देखने में नहीं आती है। कर्तव्य सब आत्मा करती है, परंतु घड़ी घड़ी देह अभिमान में आ जाते हैं तो कहते हैं मैं फलाना हूँ, मैं यह करता हूँ। देह अभिमान जैसे ही आ जाता तो मनुष्य कहते मैं फलाना हूँ, मैं यह करता हूँ। वास्तव में करती सब आत्मा है, शरीर तो ऑर्गन्स है। ये साधु आदि भी जानते हैं कि आत्मा बहुत सूक्ष्म है, जो भ्रुकुटी के बीच में रहती है। इतना ज्ञान हर एक को है कि हाँ, शरीर को चलाने वाली एक आत्मा है जो अजर अमर अविनाशी है। कोई कोई को ये भी मालूम होता है कि भ्रुकुटी के बीच में निवास करती है, परंतु उनको यह ज्ञान नहीं कि आत्मा में ये पार्ट बजाने के संस्कार है और कितने जन्मों के संस्कार है ये नहीं जानते। कोई कहते हैं आत्मा में संस्कार होते नहीं, आत्मा निर्लेप है। कोई कहते संस्कारों अनुसार जन्म मिलता है। मतभेद बहुत है। यह भी किसको पता नहीं कि कौन सी आत्माएं चौरासी जन्म लेती है। तुम जानते हो कि सूर्यवंशियों को ही चौरासी का चक्र लगाना पड़ता है। आत्मा ही चौरासी का चक्र लगाए पतित बनती है। उनको अब पावन कौन बनाए? पतित पावन ऊंच ते ऊंच एक ही बाप है, उनकी महिमा सबसे ऊंच है। चौरासी जन्म सब तो नहीं लेते, पीछे आने वाले तो चौरासी जन्म ले न सके। सब इकट्ठे तो नहीं आते हैं, जो पहले पहले सतयुग में आएंगे सूर्यवंशी राजे और प्रजा, उन्हों के चौरासी जन्म होते हैं। पीछे तो मनुष्य की बहुत वृद्धि होती है ना, फिर कोई के तिरासी कोई के अस्सी जन्म होते हैं।
वहां सतयुग में तो पूरी डेढ़ सौ वर्ष आयुष्य, बाबा कहे वहां सतयुग में तो पूरी डेढ़ सौ वर्ष आयु होती है, कोई जल्दी मर न सके, पूरी आयुष्य भोग करके ही शरीर छोड़ते हैं। यह बातें बाप ही बैठ समझाते हैं। अब कोई परमपिता परमात्मा को नहीं जानते हैं। बाप कहते हैं कि जैसे तुम्हारी आत्मा है वैसे मेरी भी आत्मा है। तुम सिर्फ जन्म मरण में आते हो, मैं नहीं आता। मुझे बुलाते ही तब है जब पतित बनते हैं, जब बहुत दुखी हो जाते हैं तब बुलाते हैं। इस समय तुम बच्चों को शिव बाबा पढ़ा रहे हैं। कोई पूछते हैं, क्या पूछते हैं कि यह कैसे माने कि परमात्मा आते हैं? तो उन्हों को समझाना है कि सब पुकारते हैं, हे पतित पावन आओ, अब वह है निराकार, उनको अपना शरीर नहीं है, आना भी है पतित दुनिया में, पावन दुनिया में तो नहीं आएंगे। पतितों को पावन बनाना है तो पतित दुनिया में ही आएंगे, पावन दुनिया में तो नहीं आएंगे। ऐसे समझाना चाहिए। यह भी समझाना है कि परमात्मा इतना छोटा है जैसे आत्मा छोटी है, परंतु वह है मनुष्य सृष्टि का बीज रूप, नॉलेजफुल। बाप कहते हैं कि तुम मुझे परम पिता परमात्मा कहते हो, पुकारते हो तो जरूर आएंगे ना। गायन भी है कि दूर देश का रहने वाला आया देश पर आए। अब बाप द्वारा मालूम पड़ा है कि अभी हम पराये देश अर्थात रावण के देश में हैं। सतयुग त्रेता में हम ईश्वरीय देश अर्थात अपने देश में थे। फिर द्वापर से लेकर हम पराये देश, पराये राज्य में आ जाते हैं, वाम मार्ग में आ जाते हैं। फिर भक्ति शुरू हो जाती है। द्वापर से फिर भक्ति शुरू हो जाती है। पहले पहले शिव बाबा की भक्ति करने लग जाते हैं। वे लोग शिव का इतना बड़ा लिंग बनाते हैं, परंतु इतना बड़ा तो वह है नहीं।
अभी तुमने समझा है कि आत्मा और परमात्मा में क्या फर्क है। वह नॉलेजफुल, सदा पावन, सुख का सागर, आनंद का सागर है। वह परम आत्मा की महिमा है ना। अब बुलाते हैं कि हे पतित पावन आओ। वह है परम पिता जो कल्प कल्प आते हैं। दूर देश के रहने वाले मुसाफिर को बुलाते हैं, उनकी महिमा गाते हैं। ब्रह्मा सरस्वती को तो बुलाते नहीं हैं, परमात्मा को बुलाते हैं, पतित पावन को। बाबा कहे ब्रह्मा सरस्वती को तो बुलाते नहीं हैं, पुकारते हैं निराकार परमात्मा को। आत्मा बुलाती है कि दूर देश के रहने वाले अब आओ देश पर आए, क्योंकि सब पतित बन चुके हैं। मैं भी आऊंगा तब जब रावण राज्य खत्म होना होगा। मैं आता भी हूं संगम युगे। ये किसको भी पता नहीं है। कहते भी है कि वह परम आत्मा बिंदी है। आजकल फिर कहते हैं आत्मा सो परमात्मा, परमात्मा सो आत्मा। आत्मा सो परमात्मा हो न सके। आत्मा परमात्मा दोनों अलग अलग है, रूप दोनों का एक जैसा है, परंतु आत्मा पतित बनती है। बाबा कहे परंतु आत्मा पतित बनती है। चौरासी जन्मों का पाठ बजाना पड़ता है। परमात्मा जन्म मरण रहित है। अगर आत्मा सो परमात्मा कहते तो क्या सतो प्रधान परमात्मा तमो प्रधान में आते हैं? नहीं, यह तो हो ना सके। बाप कहते हैं कि मैं आता हूं सर्व आत्माओं की सर्विस करने। मेरा जन्म भी नहीं कहा जाता है। मैं आता ही हूं नरकवासियों को स्वर्गवासी बनाने। पराये देश में आए हैं अपना स्वर्ग स्थापन करने। बाप ही आकर हमको स्वर्ग का लायक बनाते हैं। यह भी समझाया है कि और आत्माओं का पार्ट अपना अपना है। परमात्मा जन्म मरण रहित है। आते भी जरूर है, तब तो शिवरात्रि मनाते हैं, लेकिन वह कब आए ये कोई नहीं जानते। ऐसे ही शिव जयंती मनाते आए हैं। जरूर संगम पर आए होंगे स्वर्ग स्थापन करने। पतितों को पावन बनाने जरूर संगम पर आएंगे ना।
पावन सृष्टि है स्वर्ग। कहते हैं पतित पावन आओ, फिर जरूर पतित दुनिया के विनाश का समय होगा, तभी पावन दुनिया स्थापन करेंगे। युगे युगे तो नहीं आते हैं। बाबा ने बहुत स्पष्ट शब्दों में कह दिया कि युगे युगे तो नहीं आते। बाप कहते हैं मुझे संगम पर ही आकर पतित दुनिया को पावन बनाना है। यह पराया देश है, रावण का देश, परंतु यह कोई मनुष्य थोड़ी जानते कि रावण का राज्य चल रहा है। कब से यह रावण राज्य शुरू हुआ कुछ भी पता नहीं। पहली पहली मुख्य बात आत्मा और परमात्मा का राज समझाना है। फिर समझाना है कि वह कल्प के संगम युग पर आते हैं पावन बनाने। तो पहले पहले आत्मा और परमात्मा का राज समझाना है, फिर वो कैसे कल्प के संगम युग पर आते हैं और क्यों आते हैं पावन बनाने। यह काम उनका ही है, न किसी कृष्ण का। श्री कृष्ण तो खुद ही चौरासी जन्म ले नीचे उतरते हैं। सूर्यवंशी सब नीचे उतरते हैं। झाड़ आधा ताजा आधा पुराना थोड़ी होगा। जड़ जड़ीभूत अवस्था सबकी होती है। कल्प की आयु का भी मनुष्य को पता नहीं है। शास्त्रों में लंबी चौड़ी आयु दे दी है। यह बाप ही बैठ समझाते हैं, इसमें और प्रश्न उठ न सके। इतना क्लियर करके बाबा समझाते हैं जो प्रश्न उठाने की मार्जिन ही नहीं है। रचता बाप सच ही बोलते हैं। हम इतने बीके हैं, सब मानते हैं, तो जरूर है तब तो मानते हैं। कहते हैं ना परमात्मा आते हैं कैसे माने, तो बाबा कहे इतने बीके हैं, सब मानते हैं, तो जरूर है तब तो मानते हैं। आगे चल जब निश्चय होगा तो समझ में भी आ जाएगा। पहले पहले मनुष्य को यह समझाना है कि परम पिता परमात्मा निराकार दूर देश से आए हैं, परंतु किस शरीर में आए हैं? किस शरीर में आए? सूक्ष्म वतन में आकर क्या करेंगे? जरूर यहाँ आना पड़े। प्रजापिता ब्रह्मा भी यहाँ चाहिए। ब्रह्मा कौन है यह भी बाप बैठ समझाते हैं।
जिसमें प्रवेश किया है वह अपने जन्मों को नहीं जानते थे, तो बच्चे भी नहीं जानते थे। बच्चे भी तब बनते जब मैं अडॉप्ट करता। शिव बाबा आकर के अडॉप्ट करे तब तो बच्चे भी बने। तो बच्चे भी तब बनते जब मैं अडॉप्ट करता हूँ। मैं इन साकार सहित बच्चों को समझाता हूँ कि क्या तुम अपने जन्मों को भूल गए हो? अभी सृष्टि का चक्र पूरा होता है, फिर रिपीट होगा। मैं आया हूँ पावन बनाने के लिए, राजयोग सिखाने। पावन बनने का और कोई रास्ता है नहीं। पावन बनने का और कोई रास्ता नहीं है। अगर ये राज मनुष्य जानते तो गंगा आदि पर स्नान करने, मेले आदि पर जाते नहीं। इन पानी की नदियों में तो सदैव स्नान करते रहते हैं, द्वापर से लेकर करते आए। समझते हैं कि गंगा में डुबकी मारने से पाप नाश होंगे, परंतु कोई के भी पाप नाश नहीं होते। पहले पहले तो आत्मा और परमात्मा का ही राज बताओ। आत्मा ही परमात्मा बाप को पुकारती है, वह निराकार है। आत्मा भी निराकार है। इन ऑर्गन्स द्वारा आत्मा पुकारती है। भक्ति के बाद भगवान को आना है, यह भी ड्रामा में पार्ट है। बाप कहते हैं मुझे नई दुनिया स्थापन करने आना पड़ता है। शास्त्रों में भी है कि भगवान को संकल्प उठा तो जरूर ड्रामा प्लान अनुसार संकल्प उठा होगा। आगे इन बातों को थोड़ी समझते थे। दिन प्रतिदिन समझते जाते हैं। बाप कहते हैं मैं तुमको नई नई गुह्यते गुह्य बातें सुनाता हूँ। सुनते सुनते समझते जाते हैं। आगे ऐसे नहीं कहते थे कि शिव बाबा पढ़ाते हैं। अब तो अच्छी रीति समझ गए हैं और भी समझने का बहुत पड़ा है। अभी तो धीरे धीरे एक एक बात, एक एक रहस्य समझते जाते हैं, लेकिन बाबा का अभी तो बहुत कुछ पड़ा है समझने के लिए। रोज समझाते रहते हैं कि कैसे किसको समझाना चाहिए। पहले ये निश्चय करें। कौन सा निश्चय करें? कि बेहद का बाप समझाते हैं तो वह जरूर सत्य बताएंगे, इसमें मूंझने की भी बात नहीं।
बच्चे कोई पक्के हैं, कोई कच्चे हैं। कच्चा है तो कोई को समझा नहीं सकते। यह तो स्कूल में भी नंबरवार होते हैं। बहुतों को यह संशय पड़ता है कि हम कैसे समझे कि परमपिता परमात्मा आकर पढ़ाते हैं, क्योंकि उन्हों की बुद्धि में है श्री कृष्ण ने ज्ञान सुनाया। अब पतित दुनिया में तो कृष्ण आ ना सके। बाबा कहे अब पतित दुनिया में तो कृष्ण आ नहीं सकता। ये उनको सिद्ध करो कि परमात्मा को ही आना पड़ता है पतित दुनिया और पतित शरीर में। बाप यह भी समझते हैं कि हर एक की अपनी अपनी बुद्धि है। कोई तो झट समझ जाते हैं, जितना हो सके समझाना है। ब्राह्मण सब एक जैसे नहीं होते, परंतु देह अभिमान बच्चों में बहुत, इसलिए नंबरवार हो जाते हैं। ये बाबा भी जानते हैं कि नंबरवार है। डायरेक्शन पर बच्चों को चलना पड़े, बड़ा बाबा जो कहे वो मानना चाहिए। देखो ब्रह्मा माँ भी इतना रिगार्ड रखते हैं शिव बाबा का, और बच्चों को कहते हैं डायरेक्शन पर बच्चों को चलना पड़े, बड़ा बाबा जो कहे वो मानना चाहिए। ये लाइन ब्रह्मा माँ बच्चों को समझाती है। गुरु आदि की तो मानते आए हो, अब बाप जो स्वर्ग में ले जाने वाला है उनकी बात तो आंख बंद करके माननी चाहिए। कितनी अच्छी बात कही। बाप जो स्वर्ग में ले जाने वाला है उनकी बात तो आंख बंद कर माननी चाहिए, परंतु ऐसे निश्चय बुद्धि है नहीं। भले उसमें नुकसान हो या फायदा हो, मान लेना चाहिए। भल समझो नुकसान भी हो जाए, फिर भी बाबा कहते हैं ना, हमेशा ऐसे समझो कि शिव बाबा ही कहते हैं। ब्रह्मा के लिए मत समझो, रिस्पॉन्सिबल शिव बाबा होगा। हम बस निश्चय बुद्धि होकर के उस श्रीमत को, उस डायरेक्शन को फॉलो करें तो रिस्पॉन्सिबल शिव बाबा होगा। उनका यह रथ है, वह ठीक कर लेंगे। शिव बाबा का रथ है ब्रह्मा बाबा, तो बाबा कहे अगर कुछ वो उल्टा सीधा हो भी जाए तो उनका यह रथ है, वह ठीक कर देंगे। कहेंगे कि मैं बैठा हूँ, आदत देते हैं बाबा, मैं बैठा हूँ, हमेशा समझो कि शिव बाबा ही कहते हैं, यह कुछ नहीं जानते, ऐसे ही समझो। एक तरफ तो निश्चय रखना चाहिए। शिव बाबा कहते मेरा मानते रहो तो तुम्हारा कल्याण होता रहेगा। यह ब्रह्मा भी अगर कुछ कहते हैं तो उनका भी रिस्पॉन्सिबल मैं। शिव बाबा गारंटी लेते कि उनका भी रिस्पॉन्सिबल मैं। तुम बच्चे फिक्र नहीं करो। शिव बाबा को याद करने से अवस्था और ही पक्की हो जाएगी। निश्चय में विक्रम भी विनाश होंगे, बल भी मिलेगा। निश्चय बुद्धि होकर के जब बाप को याद करते हैं तो विकर्म भी विनाश होंगे और बल भी मिलेगा। जितना बाबा को याद करेंगे उतना बल जास्ती मिलेगा। जो श्रीमत पर चल सर्विस करते हैं वही ऊंच पद पाएंगे। बहुतों में देह अभिमान बहुत रहता है। बाबा देखो सब बच्चों से कैसे प्यार से चलता है। बाबा देखो सब बच्चों से कैसे प्यार से चलता है। कौन? ब्रह्मा बाबा सबसे बात करते रहते हैं, बच्चों से पूछते हैं कि ठीक बैठे हो, कोई तकलीफ तो नहीं। लव होता है बच्चों के लिए। बेहद के बाप को बच्चों के लिए बहुत बहुत लव है। जो जितनी श्रीमत पर सर्विस करते हैं उस अनुसार लव रहता है। सर्विस में ही फायदा है, सर्विस में हड्डियां देनी है। कोई भी काम करते रहेंगे तो वह फिर दिल पर भी रहते हैं कि यह बच्चा फर्स्ट क्लास है। बाबा कहे सर्विस में जो हड्डियां देते हैं, कोई भी काम करते रहेंगे तो वह फिर दिल पर भी रहते हैं कि यह बच्चा फर्स्ट क्लास है। बाप दादा दोनों के दिल पर रहते, परंतु चलते चलते किसी पर ग्रहाचारी भी बैठती है। माया का सामना होता है ना, ग्रहाचारी के कारण फिर ज्ञान उठा नहीं सकते। कहीं तो फिर कर्मणा सेवा अथक होकर करते हैं। तुम्हारा काम है सबको सुखधाम का मालिक बनाना, किसको दुख नहीं देना। ज्ञान नहीं है तो फिर बहुत दुख देते हैं। फिर कितना भी समझाओ तो समझते नहीं। पहले पहले समझानी देनी है आत्मा और परमात्मा।
कैसे आत्मा में चौरासी जन्मों का पार्ट भरा हुआ है, जो अविनाशी पार्ट है, कभी बदलने का नहीं है। ड्रामा में नूंधा हुआ है, यह निश्चय वाला कभी हिलेगा नहीं। बहुत हिल जाते हैं। पिछाड़ी में जब बम्बोर को आग लगेगी तब अचल हो जाएगी। अभी तो बहुत युक्ति से समझाना है। अच्छे अच्छे बच्चे तो सर्विस पर रहते हैं, दिल पर चढ़े रहते हैं, बहुत तीखे जाते रहते हैं, बहुत मेहनत करते हैं, उनको सर्विस का बहुत शौक रहता है। जिनमें जो गुण है वह बाबा वर्णन करते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। aaj ki murli से धारणा के लिए मुख्य सार है। पहली पॉइंट, सर्विस में हड्डियां देनी है, किसी भी बात में संशय नहीं उठाना है, सबको सर्विस से सुख देना है, दुख नहीं। दूसरी पॉइंट, निश्चय के बल से अपनी अवस्था को अडोल बनाना है। जो श्रीमत मिलती है उसमें कल्याण समाया हुआ है, क्योंकि रिस्पॉन्सिबल बाप है, इसलिए फिक्र नहीं करना है। आज का बाबा का मधुर वरदान है, सहज योग को नेचर और नेचुरल बनाने वाले हर सब्जेक्ट में परफेक्ट भव। सहज योग को नेचर और नेचुरल बनाने वाले हर सब्जेक्ट में परफेक्ट भव। जैसे बाप के बच्चे हो, इसमें कोई परसेंटेज नहीं है। ऐसे निरंतर सहज योगी व योगी बनने की स्टेज में अब परसेंटेज खत्म होनी चाहिए। जैसे बाप के बच्चे बने हो, उसमें कोई परसेंटेज नहीं है। ऐसे निरंतर सहज योगी व योगी बनने की स्टेज में अब परसेंटेज खत्म होनी चाहिए। नेचुरल और नेचर हो जानी चाहिए। जैसे कोई की विशेष नेचर होती है, उस नेचर के वश न चाहते भी चलते रहते हैं। ऐसे यह भी नेचर बन जाए, क्या करूं, कैसे योग लगाऊं, यह बातें खत्म हो जाए तो हर सब्जेक्ट में परफेक्ट बन जाएंगे। परफेक्ट अर्थात इफेक्ट और डिफेक्ट से परे। परफेक्ट अर्थात इफेक्ट, माया की इफेक्ट और डिफेक्ट से परे।
आज का स्लोगन है, सहन करना है तो खुशी से करो, मजबूरी से नहीं। सहन करना है तो खुशी से करो, मजबूरी से नहीं। अच्छा, ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.